बाहरी आलसी मैया।
ये गोंडा जिला से हम आए हैं।
हम्म
जब तक लड़की का शादी ना करो तब तक गया जी नहीं जा सकते।
ऐसा किसने बोला?
अरे सुने हैं कई लोग से।
किससे सुना है?
अरे कहते हैं सब लोग तो ही हम पूछ
तो जिनसे सुना है उनको मिर्ची का धुआँ चाहिए। क्या चाहिए उनको?
ठीक।
और वो भी उल्टा लटका के।
दुआ।
क्यों सुनते हैं फिजूल की बातें आप लोग?
और गुरु मंत्र हम लिए हैं वो जन्मभूमि के अध्यक्ष हैं वहाँ अयोध्या जी में, वहाँ से लिए हैं।
हम्म।
तो पूजा नहीं कर पाते, हम बीमार रहते हैं ज़्यादा तो हम नहीं कर पाते।
कौन? तो आप क्यों बीमार रहती हो ज़्यादा?
कभी ज़्यादा बीमार हो जाते तब नहीं करते, अब जब ठीक रहते तो करते हैं।
तो ज़्यादा बीमार रहती हो कि ज़्यादा ठीक रहती हो?
तो मंत्र, वो मंत्र कैसे करें, जैसे महाराज जी दिए हैं, छूट जाता है कभी कभी बीमार रहते हैं तो
छूट क्यों जाता है? अच्छा जब बीमार रहती हो तब कुछ सुनो, जब बीमार रहती हो तब कुछ खाती पीती हो कि नहीं?
खाते हैं।
हाँ जब बीमारी में खाना नहीं छूट रहा है तो मंत्र काहे छोड़ देती हो? खाना है, बीमार पड़े फिर भी ठूसना है, लेकिन मंत्र नहीं जपेंगे।
<laughs> तो खाना ही खाना है तो खाना
वाह। हाँ, मंत्र नहीं जपेंगे बस। अरे जब करो, खाने पीने के पहले ही मन में चलता रहे श्रीमन नारायण, जो भी गुरुजी ने दिया श्रीमन नारायण चलता रहे। जब बीमारी में भी आदमी खा रहा है
जैसे पूजा स्थान पे बैठे तभी करें मंत्र।
ना, बिस्तर पे बैठे बैठे भी अंदर चलने दो।
मंत्र भी जो महाराज जी दिए हैं।
हाँ हाँ अंदर अंदर चलता रहे भीतर।
हाँ अंदर चलता रहे। ठीक है। राधे राधे।
राधे राधे
राधे राधे महाराज जी।
राधे राधे।
मैं डिस्ट्रिक्ट मैनपुरी से हूँ, ग्राम नैनपुर।
हाँ
आपके शुभ आशीर्वाद की आवश्यकता है, इसलिए मैं चाहता हूँ।
आशीर्वाद है, बताओ
महाराज जी, जब संसार में कोई अमर नहीं हुआ, फिर कहाँ जा रहे ये लोग?
कौन लोग कहाँ जा रहे हैं?
ये बोल रहे कि अमर तो कोई हुआ ही नहीं।
हनुमान जी अमर हैं। अश्वत्थामा बलिर्व्यासु हनुमानश्च विभीषणा कृपा परशुरामश्च, ये सब मार्कंडे जी आठ आठ लोग अमर हैं।
जी, बाकी लोग कहाँ जा रहे हैं?
बाकी लोग मर रहे हैं।
यानी चौरासी लाख योनियों में।
हाँ, भटक रहे हैं गोल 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 गोल।
जी, बस इसी शब्दों के साथ मैं आपसे आशीर्वाद चाहता हूँ, बाकी अपनी वाणी को विराम देता हूँ।
समझ में आई कुछ बात?
नहीं,
प्रश्न का उत्तर मिला?
हाँ मिला बिल्कुल।
क्या मिल गया?
जो मतलब अमर हैं, बाकी लोग चौरासी लाख योनियों में भटक रहे हैं, क्योंकि उन्हें सत्य का रास्ता नहीं मिला।
हाँ, इसलिए भगवान की शरण में चलो। सही बोले।
सही पकड़े।
और ये श्री धाम वृंदावन मेरे विचार से जब से प्रसिद्ध है, जब से जालंधर की पत्नी वृंदा
हम्म।
के साथ में भगवान विष्णु ने छल किया।
अरे छल कहाँ किया था?
क्यों, क्या किया महाराज बताओ।
अब देखो, वृंदा ने तपस्या की दस हज़ार वर्षों तक और विष्णु भगवान से कहा कि भगवान जब प्रसन्न हुए तो बोलो वरदान मांगो।
जी। जी।
तो उन्होंने बोला कि हम आपको पति के रूप में चाहते हैं।
जी।
तो अब आप कह रहे हैं कि हम आपको पति के रूप में चाहते हैं और भगवान जब पति के रूप में मिल गए तो छल कहाँ था?
जी।
वो अपनी तपस्या बाद में भूल गई।
जी।
भगवान ने कहा मैं मिलूँगा पर अभी ये जलंधर नाम का आदमी रखो, इसके बाद मैं तुम्हें पति के रूप में मिलूँगा।
जी। जी।
तो जो वरदान मांगा था वो भगवान ने पूरा किया। अब ये छल लोग वही कहते हैं जिनको पूरी कथा पता नहीं है।
जी, मैंने ऐसा सुना इसलिए कहा।
सुना तो लोगों ने बहुत कुछ है।
अच्छा।
भगवान छल करते हैं जहां छल की जरूरत है, लेकिन भगवान जो करते हैं उसमें पूरा प्रमाण के साथ कार्य करते हैं। पहले वृंदा ने तपस्या करके पति के रूप में प्रभु को चाहा और बाद में वही वृंदा तुलसी बनी और शालिग्राम बन करके भगवान ने उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार किया।
जी। जी।
आज भी शालिग्राम और तुलसी मैया का विवाह होता है।
जी जी। जी।
हम्म,
वैसे तो मैंने दीक्षा परम पूज्य सतगुरुदेव गुरु काश्रम आश्रम सदानंद जी से प्राप्त की है।
ठीक है।